Hi friends, I am Kumar Jeet, welcome back to my YouTube channel Z plus tech. Friends, हर बार की तरह आज भी आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूं कि बहुत सारे लोगों को एक कंफ्यूजन होती है कि चैनल मोनेटाइज कितना आवर्स पे है और मोनेटाइज होने के बाद हम अप्लाई कैसे करें, adsense से लिंक कैसे करें। तो इस सारे प्रॉब्लम इस वीडियो में आपका सॉल्व हो जाएगा। इसमें मैं बताया हूं कि जैसे आपका चैनल 1000 सब्सक्राइबर और आपका 4000 आवर्स वॉच टाइम जब हो जाता है पूरा, तो उसमें आपको मोनेटाइज का ऑप्शन आता है। मोनेटाइज के ऑप्शन में अप्लाई करना पड़ता पड़ता है और उसको adsense से लिंक करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें कैसे adsense से लिंक करें, मोनेटाइज कैसे आपको शो होगा। और बहुत सारे लोगों ये कंफ्यूजन में रहते हैं कि एक हज़ार सब्सक्राइबर एक साल के अंदर होना चाहिए, वो कभी भी हो सकता है एक साल का मतलब जब एक हज़ार सब्सक्राइबर आपका पूरा हुआ है तो उसके बीच का एक साल के अंदर देखा जाता है, तो वो आपका टिक ग्रीन हो जाता है। फिर उसके बाद जो आपका आवर्स है, जो चार हज़ार आवर्स यानी दो लाख चालीस हज़ार मिनट जो है, वो भी एक साल के अंदर। ऐसा नहीं है कि सब्सक्राइबर और वॉच टाइम एक ही साथ होना चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर सब्सक्राइबर हो चुका है एक साल में, अगर मोनेटाइज आपका सब्सक्राइबर होने के बावजूद अगर आपका वॉच टाइम नहीं पूरा हुआ है तो वॉच टाइम का अलग से मिलेगा आपको एक साल, लेकिन दोनों का एक एक साल के अंदर होना ज़रूरी है, वो एक साल के बाहर का काउंट नहीं होता है। तो ये अगर पूरा हो जाएगा उसके बाद आपको अप्लाई करना होता है। अप्लाई करने के बाद आपको adsense से लिंक कैसे करना है, adsense से adsense account कैसे बनाना है, उसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं कि adsense account कैसे बनाना है। सिर्फ इसमें adsense account से लिंक कैसे करना है, मोनेटाइज कैसे करना है और वो सारी चीज़ें प्रिपरेशन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो बने रहिए और चलते हैं स्क्रीन पे और आपको दिखाते हैं कि कैसे आपको करना है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ से आपको अपना चैनल ऑन कर लेना है और यहाँ से जाना है आपको यूट्यूब क्रिएटर स्टूडियो में, यूट्यूब स्टूडियो, और वहाँ पे आप लेफ्ट साइड में जाएंगे तो आपको वहाँ पे monetisation में जाना है। यानी monetisation का जो ऑप्शन होगा वो तीन चार नंबर पे आता है। तो monetisation जहाँ लिखा होगा उसके नीचे देख लीजिए monetisation है और इसको क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रो विथ यूट्यूब, यहाँ पे देखिए हज़ार सब्सक्राइबर और ये चार हज़ार आवर्स वॉच टाइम दिखा रहा है, लेकिन उतना हुआ नहीं है।
ये पूरा नहीं हुआ है। तो आप देख सकते हैं 126 सब्सक्राइबर और 121 पब्लिक वॉच आवर्स दिखा रहा है। तो अभी बहुत टाइम है, तो इसको देखेंगे कि ऐसे इसके बाद हम लोग जब इसका पूरा आवर्स हो जाता है, कुछ मंथ लगेंगे, आप लोग भी घबराइए नहीं, कोई भी ऐसा कंटेंट बनाइए, हिम्मत जुटा कर कंटेंट बनाइए। तो ये देखेंगे कि कुछ महीनों के बाद, यानी कुछ महीना मुझे लगा है, कुछ महीनों के बाद ये देख सकते हैं कि ये सब्सक्राइबर और वॉच टाइम पूरा हो गया है। यहाँ पे देखिए कि स्टेप वन में दिखा रहा है, यहाँ से अप्लाई करना है, स्टार्ट का ऑन ऑन करना है। दूसरे को भी आप दिखा सकते हैं, यहाँ से देखिए स्टार्ट करना है और यहाँ से प्रोसीड को क्लिक करना है, यानी प्रोसीड पे ओके करना है। आप देख सकते हैं you are making important changing, ये सब लिखा हुआ है, इसको पढ़ लीजिए अच्छे से, फिर प्रोसीड का क्लिक कर दीजिए। वहाँ से आप क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आएगा कि आपका वेरीफाई करना है आपका मेल आईडी। तो ये मेल आईडी आपको यहाँ से वेरीफाई करना है। तो आपका जो मेल आईडी है, पासवर्ड है, वो पासवर्ड डालना है। तो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ और यहाँ से पासवर्ड डालने के बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करेंगे तो ये ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे ये दे रहा है कि you will be redirect to AdSense to complete this step. अगर adsense से आप जोड़ना चाहते हैं तो इसको क्लिक करना है। यस I have, आपके पास अकाउंट है या नहीं है, या इसके बारे में adsense के बारे में जानते नहीं है, तीन ऑप्शन देता है। तो मेरे पास adsense का अकाउंट है और मैं दूसरा देखिए नहीं है, लिख के देखिए, क्लिक करता हूं तो ये ऑप्शन आता है और ये पढ़ लीजिए। आपको यहाँ लर्न मोर पे जाएंगे तो आपको अगर नहीं है तो कैसे आपको क्रिएट करना है उसमें जाके वो यूट्यूब बताएगा। लर्न मोर में जाएंगे तो वहां पे बताएगा कि कैसे आपको adsense account बनाना है। जो आ, मैंने बता चुका हूं कि adsense account मेरे पास ऑलरेडी है, तो मैं yes I have AdSense account वो मैं क्लिक कर रहा हूं। और क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि जब वो नो किया था तो ये दिखा रहा था, और जब यस करूंगा, हमारे पास अकाउंट है तो उसको क्लिक करता हूं और यहाँ से क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद जो yes I have an existing contact account, तो वो ओके कंटिन्यू यहाँ से नीचे से करेंगे। तो जब कंटिन्यू आप करेंगे तो वो ऑप्शन ये खुल के आता है। तो यहाँ से आपका जिस भी मेल आईडी से, जैसे मेरा मेल आईडी ये है तो उस मेल आईडी से मेरा ऑलरेडी adsense account बना हुआ है। अगर आपका भी उस मेल आईडी से adsense account बना है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो कैसे बनाना है डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके आप adsense account बना सकते हैं उस वीडियो को देख के। यहाँ से मैंने adsense account का मेल आईडी जो डाला और वहाँ से पासवर्ड, तो यस I am confirm करना है और यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो वो देख सकते हैं कि adsense account का ये सारी चीज़ें जो आ, मेरा डाला हुआ था वो सब कुछ इसमें आ, डाल दिया है मैंने।
adsense account जब बनता है, आपका बना हुआ होगा या बन जाएगा तो इस तरह से आएगा। तो ये मैं मेरा ऑलरेडी बना है, वो आ गया और यहाँ से एक्सेप्ट कर लेना है आपको नीचे जाके। जब आप एक्सेप्ट करेंगे तो आपका नेक्स्ट ये आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैंसल या रीडायरेक्ट, तो हमें रीडायरेक्ट करना है, कैंसल नहीं करना है। तो रीडायरेक्ट को क्लिक करना है, हमें रीडायरेक्ट को क्लिक करके उसे सेलेक्ट कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज लिखा हुआ है, इसको पढ़ लीजिए और पढ़ के आपका जिस सिचुएशन में है उसको क्लिक कर दीजिए। तो ये रीडायरेक्ट हो गया। आप देख सकते हैं कि यहाँ भी डन हो गया, first step done, second step done, third step में आप देख सकते हैं कि इन प्रोग्रेस दिखा रहा है, यानी ये प्रोग्रेस रिव्यू में चला गया है। जब मोनेटाइज होता है उसके बाद जब ये स्टेप करेंगे तो आपको आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज रिव्यू में जाता है। अब रिव्यू होने के बाद दो दिन के बाद ये चैनल मेरा रिव्यू होके आया है, तो आप देख सकते हैं रिव्यू के बाद एक्टिव हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी चीज़ें earn money from YouTube channel और ये दिखा रहा है, ये पेज इस तरह से खुल जाएगा और आपका यहाँ से एक्टिव दिख, देख सकते हैं ग्रीन में एक्टिव दिखा रहा है, तो आपका एक्टिव हो चुका है, यानी मोनेटाइज आपका चैनल हो गया है। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। ओके बाय, टेक केयर, जय हिंद।